नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कोरोना महामारी की रफ्तार एक बार फिर तेज होती दिख रही है। दुनिया भर में संक्रमण का प्रसार एक बार फिर जोर पकड़ रहा है। यही वजह है कि इसके प्रकोप से बचने के लिए फ्रांस के बाद अब ब्रिटेन ने भी लॉकडाउन टू की घोषणा की है। इस खबर के बाद भारत के लोगों के मन में भी अब सवाल उठने लगे हैं कि क्या हमारे यहाँ भी लॉकडाउन लगाया जा सकता है क्या? बता दें कि पिछले दिनों एम्स दिल्ली के निदेशक रणदीप गुलेरिया ने चेतावनी दी है कि कोरोना की दूसरी लहर शुरू हो गई है, ऐसे में बिना जरूरी के घर से नहीं निकले। बिना ओटीपी के भी मिलेगा सिलेंडर। रसोई गैस के ग्राहकों के लिए खुशखबरी है। एलपीजी सिलेंडर की होम डिलीवरी के लिए एक नवंबर से जो ओटीपी अनिवार्य करने की योजना थी, उसे फिलहाल स्थगित कर दी गई है। अब लोगों को बिना ओटीपी के भी गैस सिलेंडर की होम डिलीवरी होगी। बता दें कि घरेलू गैस सिलेंडर की चोरी रोकने के लिए गैस कंपनी की योजना एक नवंबर से गैस डिलीवरी के समय ओटीपी अनिवार्य करने की थी, जो पेट्रोलियम एवं गैस मंत्रालय ने इस व्यवस्था को फिलहाल स्थगित कर दिया है। शिक्षा मंत्री के लंग्स ट्रांसप्लांट की तैयारी। Mahatma Gandhi medical college and research institute Chennai के पल्मोनोलॉजी एंड चेस्ट विभाग में भर्ती राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के लंग्स ट्रांसप्लांट की तैयारी शुरू कर दी गई है। इसके लिए चेन्नई में पंजीयन करा दिया गया है। बता दें कि शिक्षा मंत्री को लंग्स ट्रांसप्लांट के लिए ब्रेन डेड व्यक्ति के फेफड़े की खोज की जा रही है। कोरोना संक्रमित शिक्षा मंत्री एशिया के तीसरे व्यक्ति होंगे जिनके फेफड़े का प्रत्यारोपण हो रहा है। दूसरे राज्यों के लिए ranchi में बसें तैयार, लगेंगे दोगुनी किराया। सरकार की हरी झंडी मिलने के बाद 8 नवंबर से ranchi से उत्तर प्रदेश, उड़ीसा और बिहार जाने के लिए बसें तैयार है। बता दें कि इन बसों पर यात्रियों से दोगुना किराया वसूला जाएगा। कोरोना की गाइडलाइन की वजह से यात्रियों को दो सीटें लेनी होगी। बस मालिकों ने पूरी तरह से इसकी तैयारी कर ली है। दम है तो गिरफ्तार कर दिखाए सरकार, Deepak prkash. झारखंड भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष Deepak prkash अपने ऊपर सत्ताधारी दल के नेताओं द्वारा दर्ज कराई गई प्राथमिकी से तनिक भी विचलित नहीं है। उन्होंने एक बार फिर दोहराया है कि झामुमो और कांग्रेस की सरकार अपने अंतर्विरोधी के कारण गिर जाएगी। रविवार को भाजपा के प्रदेश मुख्यालय में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि मैं कल सुबह 10 बजे तक ranchi में हूं। राज्य सरकार में दम है तो मुझे गिरफ्तार करे। यह भी कहा कि सत्ताधारी दल ने एक देश प्रेमी को देशद्रोही बना डाला है, समाज उन्हें माफ नहीं करेगा। मौसम विभाग के अनुसार राजधानी ranchi सहित आसपास के इलाके में ठंड धीरे धीरे बढ़ेगी। मौसम विभाग के अनुसार अगले चार दिनों तक दिन में मौसम साफ रहने की उम्मीद है, मगर इसके बाद चार तारीख के बाद न्यूनतम तापमान में तीन डिग्री की गिरावट की उम्मीद है। इससे कनकनी के साथ धुंध और कोहरे का प्रकोप भी बढ़ेगा।
मैट्रिक इंटर की कंपार्टमेंटल परीक्षा 321 केंद्रों पर 6 नवंबर से। मैट्रिक और इंटर की कंपार्टमेंटल परीक्षा 321 केंद्रों पर होगी। परीक्षा में बासठ हजार परीक्षार्थी सम्मिलित होंगे। बता दें कि 178 केंद्र मैट्रिक की परीक्षा के लिए बनाए गए हैं, वहीं 143 केंद्र इंटर की कंपार्टमेंटल परीक्षा के लिए चिन्हित किए गए हैं। परीक्षा को लेकर जैक की तैयारी लगभग पूरी हो गई है। केंद्रों को दिशा निर्देश जारी कर दिया गया है। छह फीट की दूरी बनाते हुए इन परीक्षा केंद्रों पर परीक्षा आयोजन की जाएगी। इंटरमीडिएट कंपार्टमेंटल परीक्षा 6 नवंबर से शुरू होकर 13 नवंबर तक होगी, जबकि मैट्रिक की कंपार्टमेंटल परीक्षा 9 नवंबर से शुरू होकर 13 नवंबर तक चलेगी। राज्य के चयनित लीडर स्कूलों का फिर से हो रहा वेरिफिकेशन। राज्य के चयनित लीडर स्कूलों का फिर से वेरिफिकेशन हो रहा है। सभी मानकों पर खरा उतरने के बाद ही संबंधित स्कूलों को लीडर स्कूल बनाया जाएगा। जो स्कूल मानकों को पूरा नहीं करेंगे उनके बदले में दूसरे स्कूलों को लीडर स्कूल के रूप में बदला जाएगा। बता दें कि राज्य सरकार चौवालीस सौ सोलह स्कूलों को लीडर स्कूल के रूप में तैयार करना चाहती है। सरकार की मंशा है कि हर पंचायत में एक एक लीडर स्कूल हो। पहले चरण में 80 स्कूलों को लीडर स्कूल के रूप में अपग्रेड करने की कैबिनेट ने मंजूरी दी है। भाजपा का लोकतंत्र पर भरोसा नहीं रहा, हार्स ट्रेडिंग को बढ़ावा दे रही hemant soren। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren ने भाजपा पर हार्स ट्रेडिंग को बढ़ावा देने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि भाजपा को अब लोकतंत्र पर भरोसा नहीं रहा। दुमका में रविवार को भाजपा प्रदेश अध्यक्ष Deepak prkash पर राजद्रोह के मुकदमा दर्ज कराए जाने के संबंध में पत्रकारों के सवाल पर सीएम ने कहा है कि भाजपा के लोग जिस तरीके से देश के अन्य राज्यों में राजनीति का नया आयाम देने का प्रयास कर रहे हैं, वे हार्स ट्रेडिंग को बढ़ावा दे रहे हैं। भाजपा के लोग लोकतंत्र की हत्या धन बल से करने का प्रयास कर रहे हैं। अपनी हार की बौखलाहट से मानसिक संतुलन खो बैठे हैं hemant soren। संजय पोद्दार। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष Deepak prkash के विरुद्ध हेमंत सरकार द्वारा मुकदमा दर्ज करने के विरोध में मुख्यमंत्री hemant soren का पुतला दहन किया गया। भाजपा नेता संजय पोद्दार ने कहा कि दुमका और बेरमो विधानसभा उपचुनाव में अपनी हार को देखते हुए दमनकारी नीति के तहत हेमंत सरकार कार्रवाई कर रही है। सरकार बने साल भर होने जा रहा है। चुनाव में किए गए एक भी वादा आज तक पूरा नहीं किया गया। सरकार हर मोर्चे पर विफल रही है। झारखंड में 326 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो ranchi पंचानवे, पूर्वी सिंहभूम बाईस, धनबाद बयालीस, बोकारो सैंतालीस, पश्चिमी सिंहभूम पंद्रह, रामगढ़ बीस, सरायकेला उन्नीस, गिरिडीह एक, देवघर आठ, पलामू तीन, गढ़वा दस, गुमला तीन, खूंटी सात, गोड्डा छः, सिमडेगा चार, लातेहार एक, लोहरदगा आठ, चतरा दो, दुमका दो, जामताड़ा दस, पाकुड़ से एक मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख दो हज़ार सतासी है, जबकि पंचानवे हज़ार नौ सौ तिहत्तर लोग स्वस्थ हुए और आठ सौ पचासी की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या बयासी लाख उनतीस हज़ार तीन सौ बाईस है, जबकि पचहत्तर लाख बयालीस हज़ार नौ सौ पाँच लोग स्वस्थ हुए और एक लाख बाईस हज़ार छः सौ बयालीस की मृत्यु हो गई।
भारत में पैंतालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस नए केस मिले हैं, जबकि तिरपन हज़ार तीन सौ बारह लोग स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में इस समय एक्टिव केस पाँच लाख बासठ हज़ार तीन सौ उनतीस है, जबकि झारखंड में इस समय एक्टिव केस बावन सौ उनतीस है। गुमला सामूहिक दुष्कर्म मामले में चार आरोपियों ने किया सरेंडर। बिशुनपुर प्रखंड के गुरदरी थाना के अरंगलोया गांव की एक नाबालिग लड़की का अपहरण कर सामूहिक दुष्कर्म के मामले में चार आरोपी ने एडीजे वन लोलार्क दुबे की अदालत में सरेंडर कर दिया है। सरेंडर करने के बाद न्यायिक हिरासत में लेते हुए तीन आरोपियों को गुमला मंडल कारा व एक आरोपी को रिमांड होम भेजा गया है। दुमका बेरमो उपचुनाव से पहले बूथ का सैनिटाइजेशन, तीन नवंबर को होगा मतदान। झारखंड के दुमका और बेरमो विधानसभा उपचुनाव के लिए रविवार की शाम प्रचार थम गया है। बता दें कि दोनों विधानसभा उपचुनाव के लिए आगामी तीन नवंबर 2020 को मतदान होना है। वहीं 10 नवंबर 2020 को मतगणना होगी। उधर मतदान को लेकर जिला प्रशासन अंतिम तैयारी में जुट गया है। बूथों को सैनिटाइज और सोशल डिस्टेंसिंग के कार्य भी अंतिम चरण में है। पलामू में भाजपा कार्यकर्ताओं ने मुख्यमंत्री का पुतला फूका। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष Deepak prkash के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज कराने के विरोध में पलामू भाजपा ने रविवार को गीता भवन से मार्च किया और छह मुहान चौक पर मुख्यमंत्री hemant soren का पुतला दहन किया। इस मौके पर भाजपा नेताओं ने आरोप लगाते हुए कहा कि मुख्यमंत्री hemant soren विकास की गति बढ़ाने में विफल हो गए हैं, सिर्फ ट्रांसफर पोस्टिंग उद्योग चला रहे हैं, महिलाएं असुरक्षित है। बेरमो और दुमका उपचुनाव में गठबंधन की जीत को लेकर कोई संशय नहीं, रामेश्वर उरांव। झारखंड कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष रामेश्वर उरांव ने कहा है कि बेरमो और दुमका विधानसभा उपचुनाव में कांग्रेस झामुमो गठबंधन उम्मीदवार की जीत को लेकर कोई संशय नहीं है। रविवार को यहां उन्होंने कहा कि इस बात का आकलन किया जा रहा है कि दोनों सीटों से कितने अधिक वोट और रिकॉर्ड मतों के अंतर से जीत होती है। गिरिडीह में सड़क पर मिला जंगली हाथी का शव। गिरिडीह जिला के डुमरी थाना क्षेत्र के गोली डंडी गांव के समीप सड़क पर जंगली हाथी का शव मिला है। घटना शनिवार रात की है। बता दें कि हाथी को देखने के लिए काफी संख्या में ग्रामीणों की भीड़ जुट गई है। जानकारी मिलने पर वन विभाग की टीम भी मौके पर पहुंच गई। इटकी और मांडर में जारी है 22 जंगली हाथियों का उत्पात। इटकी प्रखंड में 22 जंगली हाथियों के झुंड का उत्पात शनिवार को भी जारी रहा। रात्रि 10 बजे पावर ग्रिड होते एनएच तैंतालीस पार कर गढ़गांव पहुंचे, जहां ईख की फसल को नुकसान पहुंचाया। ग्रामीणों ने ढोल नगाड़े बजा मशाल जलाकर मोरो गांव होते मांडर की ओर खदेड़ दिया है। हाथी को भगाने में वन विभाग की टीम भी सम्मिलित थे।
hemant Soren ने कहा, जय श्री राम का नारा सुन मेरा दिमाग खराब हो गया। रघुवर ने कहा, नारों से परेशानी क्यों? मुख्यमंत्री hemant Soren का एक वायरल वीडियो खूब सुर्खियों में है। यह वीडियो चुनावी सभा की है। बता दें कि इसमें मुख्यमंत्री hemant Soren कहते दिखाई दे रहे हैं कि जय श्री राम, जय श्री राम और भारत माता की जय का नारा सुनकर उनका दिमाग खराब हो गया है। पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने रविवार को अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर इस वीडियो को शेयर करते हुए मुख्यमंत्री hemant Soren पर तीखा हमला किया। उन्होंने फेसबुक पर वीडियो पोस्ट करते हुए लिखा है कि देश विरोधी शक्तियों को पक्ष में खड़े होने वाले मुख्यमंत्री hemant Soren अपने भारत माता की जय और जय श्री राम के नारे से इतनी परेशानी क्यों है? चुनाव प्रचार में दिमाग गरम कैला से ना हो लालू यादव। चारा घोटाला के आरोप में सजा काट रहे लालू प्रसाद यादव लगातार बिहार चुनाव पर नजर रख रहे हैं। सूत्र दावा कर रहे हैं कि रिम्स में इलाज के लिए भर्ती राजद सुप्रीमो ने रविवार की सुबह अपने बेटे तेजस्वी यादव से फोन पर बात की। इस दौरान उन्होंने भोजपुरी में बातचीत की। लालू प्रसाद यादव ने कहा कि चुनाव प्रचार के दौरान दिमाग गरम कैला से ना चली, नीतीशे के कैमरे में रहे द लोगिन। यानी पूर्व मुख्यमंत्री ने अपने बेटे को साफ नसीहत दी है कि प्रचार के दौरान वह अपने व्यवहार में विनम्रता बनाए रखें। निकिता को न्याय के लिए झारखंड में छात्रों ने निकाला विरोध मार्च। हरियाणा में बीकॉम थर्ड ईयर की छात्रा निकिता तोमर के हत्यारे को सजा और निकिता को न्याय दिलाने की मांग पर झारखंड की राजधानी ranchi में एक मार्च निकाला गया। राजधानी के छात्रों ने चुटिया से लेकर बहु बाजार तक विरोध मार्च निकाला और निकिता के परिजनों को न्याय देने की मांग की। छात्रों ने उन लोगों से मुंह खोलने की अपील की जो कथित तौर पर देश विरोधी गतिविधियों में सम्मिलित लोगों के पक्ष में हमेशा खड़े रहते हैं। ranchi पुलिस ने अपराध रोकथाम के लिए चलाया जागरूकता अभियान। ranchi के पिठौरिया थाना पुलिस ने रविवार को बढ़ रहे अपराध की रोकथाम के लिए जागरूकता अभियान की शुरुआत की। थाना प्रभारी विनय कुमार यादव के नेतृत्व में जागरूकता अभियान चलाया गया। बता दें कि जागरूकता अभियान के दौरान दुष्कर्म, महिलाओं और बच्चों की सुरक्षा, साइबर क्राइम, नशा सेवन, बाइक रेसिंग, बिना हेलमेट, कम उम्र के बच्चों द्वारा गाड़ी चलान आदि से संबंधित मामलों की चर्चा की गई और लोगों की सुरक्षा की जानकारी दी गई। धन बल से लोकतंत्र की हत्या का प्रयास कर हॉर्स ट्रेडिंग को बढ़ावा दे रही भाजपा। मुख्यमंत्री भाजपा हॉर्स ट्रेडिंग को बढ़ावा दे रही है, धन बल से लोकतंत्र की हत्या का प्रयास कर रही है। भाजपा को अब लोकतंत्र पर विश्वास नहीं रहा। एक गैर भाजपा शासित राज्यों में नए राजनीतिक हथकंडे अपना रहे हैं। उन्हें चुनाव से कोई लेना देना नहीं है। इन लोगों ने दुकान खोल रखी है और पैसों के खेल की तैयारी में है। यह आरोप मुख्यमंत्री hemant Soren ने रविवार को खजुरिया स्थित अपने आवास पर पत्रकार वार्ता के दौरान लगाए। उन्होंने कहा कि भाजपा का ऐसा प्रयास लोकतंत्र के लिए घातक साबित होगा।
सोरेन परिवार 40 वर्षों में राज्य के लिए कुछ नहीं किया, बाबूलाल। दुमका जिला के मसलिया प्रखंड क्षेत्र के दलाही हाई स्कूल मैदान में पूर्व मुख्यमंत्री babulal Marandi ने कहा कि सोरेन परिवार संथाल परगना क्षेत्र से 40 वर्षों से चुनाव लड़ते आ रहे हैं, लेकिन दुमका का मतदाता बनना अपना तौहीन समझते हैं। वहीं अब hemant soren ने भी बीते 10 माह में एक भी वादा पूरा नहीं किया। सरकार विफल है, अपराध चरम पर है। सरकारी कर्मचारियों को पेंशन की सुविधा बहाल करे सरकार। झारखंड राज्य राजपत्रित कर्मचारी महासंघ की प्रांतीय कार्यकारिणी समिति की बैठक ranchi जिला स्कूल में हुई। बैठक में सरकार से सरकारी कर्मचारियों के लिए फिर से पेंशन स्कीम लागू करने की मांग की गई। झारखंड राज्य राजपत्रित कर्मचारी महासंघ के संरक्षक धर्मराज तिवारी ने हेमंत सरकार से फिर से पेंशन बहाल करने और अनुबंध पर काम करने वाले कर्मचारियों को बेहतर भविष्य का ख्याल रखने की मांग की है। छह वर्षीय बच्चे में दिखा पोलियो का लक्षण, जांच सैंपल कोलकाता भेजा गया। पश्चिमी सिंहभूम जिला के गोइलकेरा प्रखंड में छह वर्षीय बच्चे में पोलियो का एक मामला प्रकाश में आया है। हालांकि इसकी आधिकारिक पुष्टि अभी नहीं हुई है। पदाधिकारियों ने बच्चों का सैंपल लेकर उसके जांच के लिए चाईबासा भेज दिया है, जहां से सैंपल जांच के लिए कोलकाता भेजा जाएगा। वहां से रिपोर्ट आने के बाद स्पष्ट होगा कि बच्चों में पोलियो है या नहीं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ साथ आप हमें फीडबैक अपना अवश्य दें।